एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं युकारी को एक विजन आता है जिसमें उसने बहुत सारे लोगों को मार दिया होता है और उसे देखकर वो उठ जाता है। और फिर अगले दिन हम देखते हैं एक आदमी और एक आयकाशी आओई से मदद मांग रहे होते हैं, जिन्हें देखकर हिमारी आओई से कहने लगती है क्या कोई प्रॉब्लम है। तो आओई उसे बताता है कि जिस झरने का यूज वे पानी भरने के लिए करते हैं वो खराब हो गया है और वो उसे बताता है कि स्पिरिचुअल रेल्म में झरने पवित्र हैं और यूजन सामा द्वारा स्त्रोतित हैं और वे झरने की रक्षा करते हैं ताकि वे कभी ना सूखे और उनका पानी एटर्निटी तक शुद्ध रहे। और ऐसा केवल तभी हो सकता है जब र्यूजन सामा को कुछ हुआ हो। और तभी वहां पर युकारी आ जाता है और वो कहने लगता है मैं उनकी उपस्थिति को महसूस नहीं कर सकता, उनकी आवाज सुनना तो दूर की बात है। ये सुनकर हिमारी उससे कहने लगती है क्या तुम र्यूजन सामा से बात कर सकते हो, तो युकारी हाँ कहता है और वो उसे बताता है कि आखिरकार मैं उनका कहनू मतलब कि रिलेटिव हूँ और मैं केवल र्यूजन सामा की पावर्स के परिणाम स्वरूप मिजुची बन गया और इससे पहले कि मैं आयाकाशी था मैं इंसान था। तो ये सुनकर हिमारी हैरान हो जाती है और युकारी से बताता है कि मैं र्यूजन सामा को दिया गया एक ह्यूमन सेक्रीफाइस था और र्यूजन सामा से बात करने के लिए या तो उनका रिलेटिव होना चाहिए या सेक्रीफाइस होना चाहिए और मेरे केस में मैं दोनों रिक्वायरमेंट्स पूरी करता हूँ, इसीलिए इस व्यवधान का पता न चल पाना ये शर्मनाक है। तो आओ उससे कहने लगता है हमें बस खुद जाकर देखना होगा। और फिर हम उन सभी को एक झरने के पास देखते हैं जो कि ह्यूमन वर्ल्ड और स्पिरिचुअल रेल्म के बॉर्डर पर होता है और उसे देखकर हिमारी कहने लगती है ये बहुत सुंदर है। तो युकारी उसे बताता है कि इस झरने के पास कोई नहीं आता, चाहे इंसान हो या आयकाशी। और र्यूजन सामा अपने पानी को शुद्ध रखने के लिए इस झरने सहित सात झरनों की रक्षा करते हैं और फिर भी वो यहाँ नहीं लगते हैं। और तभी एकदम से युकारी को कुछ होने लगता है और वो कहने लगता है यहाँ कुछ गड़बड़ है और तभी इस झरने का सारा पानी डार्क होने लगता है, जिसे देखकर युकारी कहने लगता है ये एक पॉइजन है जो आयकाशी के मांस को सड़ा देता है और ये कह के वो बेहोश हो जाता है, जिसे देखकर ये सभी घबरा जाते हैं। और फिर हम देखते हैं आओ युकारी को देख के कह रहा होता है उसकी स्पिरिचुअल पावर्स कम हो रही हैं, तो सचमुच र्यूजन सामा को कुछ हुआ होगा। तो ये सुनकर हिमारी उससे कहने लगती है युकारी के लिए इसका क्या मतलब है, तो इसे उसे बताता है कि वो गायब हो जाएगा, जिसे सुनकर हिमारी चौंक जाती है। पर तभी उसे युकारी की कही बात याद आती है और वो कहने लगती है अगर मैं सेक्रीफाइस बन गई तो क्या होगा, पर आओ इसके लिए उसे मना करता है। और तब युकारी को होश आ जाता है और वो हिमारी से कहने लगता है कि र्यूजन सामा के लिए सेक्रीफाइसल रिचुअल का मतलब है कि उसे अपनी सोल ऑफर करना और तुम मोमोची फैमिली की एक इंपॉर्टेंट मेंबर हो तो प्लीज तुम्हें अपने आप को खतरे में नहीं डालना चाहिए। और आओ उससे कहने लगता है कि हम र्यूजन सामा को बुलाने का दूसरा रास्ता ढूंढ लेंगे, इसीलिए कोई भी लापरवाही करने के बारे में मत सोचना। और फिर हम देखते हैं आओ र्यूजन सामा को बुलाने के लिए स्पेल कास्ट कर रहा होता है पर कोई भी स्पेल काम नहीं कर रहा होता है। और तभी वहां पर हिमारी आ जाती है और उससे कहने लगती है मैं ही हूँ जिसे, तो आओ इसे थोड़ा जोर से कहता है मैंने तुमसे कहा नहीं, और इसके लिए वो उसे सॉरी भी कहता है और उसे बताता है कि युकारी मेरा पहला शिकिगामी था और पहला आयाकाशी जो मुझे मोमोची हाउस में मिला था और जब मैं अंदर घूमता था तो वो ही था जिसने मेरी मदद की थी और जब मुझे चोट लगती है तो युकारी मेरी सैडनेस शेयर करता है और जब मैं गलत करता हूँ तो वो मुझे डांटता है और वो बेस्ट गामी है जो मैं मांग सकता हूँ। तो ये सुनकर हिमारी उससे कहने लगती है, वो तुम्हारी फैमिली का एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है और हमने लगभग उतना लंबा समय एक साथ नहीं बिताया है, लेकिन युकारी भी मेरे लिए फैमिली जैसा है, इसीलिए। तो आओई उससे कहने लगता है, रीजन सामा तुम्हारी एवरेज आयाकाशी से कहीं ज्यादा बड़ा और कहीं ज्यादा दूर है और जैसा कि उसके नाम से पता चलता है वो एक गॉड है और हमारे कारण और शब्द उसके लिए कोई मायने नहीं रखेंगे। तो हिमारी उस झरने की तरफ देख के आओई से कहने लगती है, लेकिन युकारी यहाँ बिल्कुल अकेला रहता था, है ना, और ये बहुत सुंदर और शुद्ध है, पर फिर भी मैं इसे अकेला देखकर खुद को रोक नहीं सकती और मैं रीजन सामा में विश्वास करना चाहती हूँ जिसने यहाँ अकेले रहने के बाद युकारी को मोमोची हाउस भेज दिया और मैं उससे बात करने की कोशिश करना चाहती हूँ, तो प्लीज समझो आओई, और अगर इसका मतलब युकारी को बचाना है तो मुझे खुद को सेक्रीफाइस करने में खुशी होगी। तो ये सुनकर आओई उसे गले लगा लेता है और कहने लगता है, मैं तुम्हें खतरे में डालना नहीं चाहता, तो प्लीज मुझे भी समझने की कोशिश करो और अगर तुम एक पल के लिए भी खतरे में हो तो मुझे इसकी परवाह नहीं है कि ये रीजन सामा है, मैं उसे शुद्ध करके आराम दूंगा, तो प्लीज लापरवाह मत बनना, मुझसे प्रॉमिस करो। तो हिमारी हाँ कहती है और फिर अगले दिन हम देखते हैं हिमारी खुद को सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार होती है और आओ एक स्क्रोल को निकाल के उसे पढ़ने लगता है, रीजन सामा को बुलाने लगता है और हिमारी अपने मन में कहने लगती है, प्लीज रीजन सामा मुझे अपनी आवाज सुनने दो। और तभी उस लेक में से रीजन सामा बाहर आ जाता है जो कि एक बड़ा ड्रैगन होता है, पर उसकी पूरी बॉडी में से डार्क ऑरा निकल रहा होता है, जिसे देखकर आओई कहने लगता है, रीजन सामा खुद एक प्रॉब्लम है, तो हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, उसे शुद्ध करना होगा। और ये कह के वो हिमारी से पीछे हटने के लिए कहता है, पर हिमारी रीजन सामा से कहने लगती है, प्लीज मुझे आपसे बात करने दीजिए। पर तभी रीजन सामा वापस लेक में चला जाता है और उसके पानी के प्रेशर से हिमारी लेक में गिर जाती है, जिसे देखकर इसे उसे बचाने के लिए जा ही रहा होता है, पर आओ इसे रोक लेता है और कहने लगता है, मुझ पर जो भी कर्ज पड़ेगा मैं उसे एक्सेप्ट कर लूंगा, पर मैं उसे हिमारी नहीं लेने दूंगा। और ये कह के आओ आगे जाने लगता है, पर तभी वहां पर युकारी आ जाता है और आओ इसे कहने लगता है, प्लीज मुझे मेरे कॉन्ट्रैक्ट से रिलीज करो और इस तरह मैं रीजन सामा को शांत कर सकता हूँ और हिमारी को बचा सकता हूँ। जिसे सुनकर आओई मान तो जाता है, पर वो युकारी से रिटर्न आने के लिए कहता है और ये कह के वो युकारी को अपनी ट्रू पावर रिलीज करने का ऑर्डर देता है, जिसे सुनकर युकारी एक बड़े ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है जो कि उसका ट्रू फॉर्म होता है और वो उस लेक में घुस जाता है और हिमारी पानी में और नीचे गिर रही होती है, जिसे देखकर युकारी उसके पास जाकर उसे पकड़ लेता है और उसे अपने सर पर बैठा लेता है। और जब हिमारी की आंख खुलती है तो वो अपने आप को एक अलग ही जगह पर पाती है जहाँ पर युकारी की सारी मेमोरीज होती हैं, जिन्हें हिमारी देख लेती है और रोने लगती है। और तभी युकारी उससे कहने लगता है, वे मेरी बहुत पहले की यादों के टुकड़े थे और ऐसा लगता है कि हमारे दिमाग एक साथ संबंधित हो गए हैं और मेरी यादें तुम्हारी यादों में समा गई हैं और आयकाशी बनने से पहले एक इंसान के रूप में ये मेरे समय की यादें हैं। और वो उसे बताता है कि जब मैं छोटा था तो मैं लोगों के दिलों को नहीं समझता था और सही समय आने पर मुझे एम्परर की हत्या करने के लिए उठाया गया था, पर अल्टीमेटली एम्परर की हत्या किसी और ने कर दी और उसके हत्यारे भी मेरी जान के पीछे आए, लेकिन किसी तरह मैं उन सभी को मॉर्टल कॉम्बैट में हराने में सक्षम था और इसके लिए मुझे मैन ईटिंग किलर कहकर बदनाम किया गया।
और बाद में मुझे एम्परर की हत्या के अपराध के लिए भुगतान करने के लिए मजबूर किया गया और इसीलिए सजा के तौर पर मुझे रीजन सामा को सेक्रीफाइस कर दिया गया। पर मुझे अपने अतीत पर कोई गुस्सा, दुख या पछतावा महसूस नहीं होता और ये मेरी किस्मत थी और मैंने इसे वैसे ही एक्सेप्ट कर लिया है। और वो बताता है कि जब मुझे सेक्रीफाइस किया गया तो मैं केवल अपनी डेथ का वेट कर सकता था, लेकिन किसी कारण रीजन सामा ने मुझे छोड़ दिया और उसने मुझे अपने किन के रूप में एक मिजुजी के रूप में वापस जीवन में लाया। और उसके बाद मैंने इस झरने पर एक लंबा समय बिताया जो मुझे दिया गया था। लेकिन एक दिन रीजन सामा ने मुझसे कहा कि मोमोची हाउस जाओ और कभी वापस मत आना। तो मैंने उनके ऑर्डर सुने और आओई से मुलाकात की और शिकिगामी बन गया। और तब से चाहे मैं उन्हें कितना भी बुलाऊं, मैं रीजन सामा को देख नहीं पाया हूँ। पर फिर भी मुझे आश्चर्य है कि रीजन सामा ने मुझे मोमोची हाउस जाने का ऑर्डर क्यों दिया। तो हिमारी उससे कहने लगती है, हमेशा के लिए अकेले रहना अविश्वसनीय रूप से दुखद होगा, इसीलिए मुझे लगता है कि रीजन सामा ने तुम्हें मोमोची हाउस भेजा है जहाँ तुम दूसरे से मिल सकते हो। और मैं जानती हूँ कि तुम इंसान और आयाकाशी दोनों दिल वाले एक काइंड पर्सन हो और मुझे लगता है कि रीजन सामा को भी ऐसा ही लगता है। तो मुझे यकीन है कि कोई कारण होगा कि उसने तुम्हें देखने की कोशिश नहीं की। तो आओ उसे उसके ट्रू सेल्फ में वापस लौटाएं और फिर हम उससे सीधे पूछ सकते हैं। तो ये सुनकर युकारी हाँ कहता है और हिमारी को होश आ जाता है और युकारी जाके रीजन सामा को पकड़ लेता है और उन्हें शांत होने के लिए कहने लगता है। तो रीजन सामा कहने लगते हैं, मैं बहुत अकेला हूँ, जिसे हिमारी और युकारी सुन लेते हैं। और तभी हिमारी को रीजन सामा के ऊपर लगी हुई एक सील दिख जाती है, जिसे देखकर वो उसे निकाल तो देती है पर वो वहाँ से नीचे गिर जाती है और पानी में और नीचे जाने लगती है, जिसे देखकर युकारी उसे पकड़ लेता है और रीजन सामा अपने ट्रू सेल्फ में वापस आ जाते हैं और उन दोनों से कहने लगते हैं, मैंने तुम्हारे लिए बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी थी। पर युकारी उनसे कहने लगता है, ध्यान न देने की गलती मेरी है। तो रीजन सामा उससे कहने लगते हैं, मैंने हमारा कनेक्शन ब्लॉक कर दिया था। जिसे सुनकर युकारी उनसे कहने लगता है, क्या मैं आपके किसी काम का नहीं था? तो रीजन सामा उससे कहने लगते हैं कि मैं जानता था कि मोमोची हाउस तुम्हें तुम्हारे अकेलेपन से मुक्ति दिला सकता है और अपने काइंड हार्ट को प्रभावित होने से बचाने के लिए मैंने खुद को छुपाया और अपना दिल बंद कर लिया और हमारी कनेक्शंस ब्लॉक कर दिए। तो ये सुनकर युकारी उनसे कहने लगता है कि मैं ये कैसे नोटिस नहीं कर सका कि आप मेरी कितनी गहराई से परवाह करते हैं। तो रीजन सामा उससे कहने लगते हैं, डियर युकारी, मुझे मेरा आंसर मिल गया है कि ना तो आयाकाशी और ना ही इंसानों को अपने दिलों से नजर हटानी चाहिए। और वो उसे बताते हैं कि मैंने खुद को पानी की सुरक्षा में झोंक दिया ताकि मैं तुम्हें जाने दे सकूं, लेकिन अफसोस वो एक गलती थी और मैं अकेलेपन से घिर गया था और एक क्लूलेस बीइंग द्वारा दिए गए इस कर्ज पर ध्यान न देने में असफल रहा। लेकिन हमने एक दूसरे के लिए अपने दिल खोल दिए और अब मैं फिर से खुद में हूँ और तुम्हें मोमोची हाउस में अपने नए मास्टर की सेवा करने के लिए अपना दिल लगाना होगा और मैं पानी की रक्षा के लिए अकेला लौटूंगा। तो ये सुनकर हिमारी उनसे कहने लगती है, हम हमेशा पानी पास में रखते हैं, इसीलिए मेरा मानना है कि ये हमें हमेशा कनेक्ट रखेगा। तो ये सुनकर युकारी हाँ कहता है और वो रीजन सामा से कहने लगता है, जब आप इस झरने पर रहे तो प्लीज हमें बताएं, हम आपसे मिलने आएंगे। तो रीजन सामा उन दोनों से कहने लगते हैं, हाँ सचमुच हम फिर से मिलेंगे। और ये कह कि वो वहां से चले जाते हैं और उस झरने का पूरा पानी फिर से साफ हो जाता है और युकारी और हिमारी पानी से बाहर आ जाते हैं। तो उन्हें देखकर ईसे उनके पास जाके कहने लगता है, मैं परेशान होने ही वाला था और रीजन को क्या हुआ? तो युकारी से बताता है कि हिमारी के कारण हम उन्हें शांत करने में सक्षम थे।
और ये कह कि वो घुटने पर बैठ जाता है और आओई से कहने लगता है जैसा कि वादा किया गया था मैं वापस आ गया हूँ और तुम्हारी चिंता के लिए मुझे माफ करना। तो आओई उससे कहने लगता है मुझे कोई चिंता नहीं थी, तुम मेरे बेस्ट शिकिगामी हो। हालांकि हिमारी मैंने तुमसे कहा था कि अपने आप को खतरे में मत डालो। और ये कह कि वो उसके पास आके उसका मुंह पकड़ लेता है और कहने लगता है मैं तुम्हें बाद में पनिश करूंगा। और ये कह कि वो सभी घर वापस जाने लगते हैं, पर जाते जाते आओ ये सील को देख लेता है और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। तो मैं मिलता हूँ किसी अगले एपिसोड के साथ बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय।